और देवता चित्त न धरई, हनुमत सेही सर्व सुख करई। अर्थात, जब किसी भी देवता की कृपा पाना मुश्किल हो जाए या किसी भी देवता की पूजा से आपका संकट दूर न हो, तो हनुमान जी भक्तों के सभी संकट दूर करते हैं। भक्तों को सभी प्रकार के स सभी मनोकामनाएं होंगी, पूरी और सभी दुख दर्द और कष्ट दूर करेंगे। स्वयम बजरंग बली जी, हाँ दोस्तों, आज रात से बजरंग बली के आशीरवाद से अब इन बारह राशियों में से साथ राशी वालों की चमकने वाली है। किस्मत स्वयम बजरंग बली करेंगे, हर इच्छा पूरी, जिससे अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। और अब इन राशी वालों के जीवन में भगवान बजरंग बली के आशीरवाद से आने वाली है। अपार खुशियां ही खुशियां। आखिर कौन सी है वो भाग गैशाली राशियां। आज की इस सुंदर वीडियो में हम आपको बताएंगे। पर उससे पहले दोस्तों, यदि आप भी अपने जीवन में बजरंग बली की कृपा पाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को ला सारही समस्याएं दूर हो जाती हैं, और साधक को बल एवं बुद्धि का आशीरवाद प्राप्त होता है। माना जाता है कि सिर्फ श्री राम भक्त हनुमान जी ही एक मात्र ऐसे देवता हैं, जो कलयुग में भी जीवित हैं, और प्रिथ्वी पर सदैव विराजमान हैं। माता सीता ने हनुमान जी को अजर अमर रहने का वरदान दिया था। इतना ही नहीं गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी हनुमान चालीसा में लिखा है चारो युग प्रताप तुम्हारा, है परिसिध जगत उजियारा। अर्थात हनुमान जी की कृपा और प्रभाव चार युगों में रहती है और सभी युगों में श्री हनुमान जी भक्तों के संकट हरते हैं. खास तोर से भूत प्रेत बाधाऊं को दूर करने के लिए हनुमान जी बहुत ही सिद्ध देवता माने जाते हैं. मान्यता है हनुमान जी की कृपा से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं जोतिश मान्यताओं के अनुसार इन बारह राशियों में से कुछ राशिवालों पर हनुमान जी की विशेश कृपा रहती है इन राशी वालों की रक्षा स्वन्य बजरंग बली करते हैं। आए जानते हैं किन साथ राशी वालों पर बजरंग बली की कृपा बरसने वाली है। जिससे अब इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा जीहां दोस्तों। वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशिया पाध कर रहे हैं उन खुश नसीब और भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली राशी आती है मेश राशी दोस्तों जोतिश शास्त्र के मताबक मेश राशी पर भी बजरंग बली की विशेश कृपा रहती है ऐसी मान्यता भी है कि मेश राशी के लोगों की इक्चा शक्ती बहुत ही मजबूत रहती है। हनुमान जी के आशीरवाद से मेश राशी के जातक कभी भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करते हैं। उनके पास हमेशा पैसा रहता है। मेश राशी के जातकों को कुछ बुरी आदतें छोड़ देनी चाहिए। इन बुरी लत का शिकार होने के वजह से उनके पास पैसों की कमी हो सकती है। दोस्तों आने वाले दिनों मेश राशीयों के जातकों पर बजरंग बली की कृपा रहने वाली है। इस समय आपके सभी बिगडे हुए कार्य बनेंगे। यदि आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह आपको वापस प्राप्त होगा। आपके द्वारा किये गए प्रयास सफल होंगे। सभी कामों में आपका मन लगेगा इस राशी वाले व्यक्तियों की सरकारी नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। घर परिवार में खुशी का वातावरन बना रहेगा। आपके लिए यह समय बहुत ही लाभधायक रहने वाला है। दोस्तों जोतिश विद्वान बताते हैं कि मेश राशी के स्वामी मंगल हैं और इसलिए यह राशी हनुमान जी को बहुत प्रिय है। इस राशी पर हनुमान जी की क्रिपा सदैव बनी रहती है। मान्यता है कि मंगलवार के दिन मेश राशी द्वारा पूजा पाठ करने से जीवन में आ रही समस्याएं दूर हो जाती है। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशी है, कन्या राशी दोस्तों, कन्या राशी के जातकों के उपर बजरंग बली की कृपा द्रिष्टी बनी हुई है, जो व्यक्ति व्यापारी है, उनको व्यापार में भारी धन लाब होने की संभावना बन रही है। अब ही लाब होने वाला है और आपके जीवन में अब पैसा आने वाला है और आपका व्यापार बढ़ेगा। भगवान बजरंग बली की आपके उपर कन्या राशिवालों विशेश क्रिपा बनी हुई है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है। आपके व्यक्तित्व को और प्रभावशाली बनाएगा। आपके कारियों की प्रशंसा होगी। इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है। व्रिश्चिक राशी दोस्तों, व्रिश्चिक राशी के जातकों पर हनुमान जी अपनी क्रिपा की बरसात करते हैं। इस राशी के लोगों के कारियों में कोई बाधा नहीं आती है। हनुमान जी की क्रिपा से नौकरी में तरक्की मिलती है। व्रिश्चिक राशी वाले हनुमान जी की क्रिपा से बेहत भाग्यशाली होते हैं। जियोतिश शास्त्र के अनुसार इस राश्य के स्वामी भी मंगल देव हैं और इस राश्य के जातकों पर भी हनुमान जी की कृपा बनी रहती है। माना जाता है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा करने से आर्थिक तंगी दूर हो जाती है और जातक को बल और बुद्धि का आशीरवाद प्राप्त होता। आपके जीवन की कई राह आसान करेगा। भगवान बजरंग बली की आपके ऊपर अत्यंत क्रिपा रहने वाली है। यात्राइं ज्यादातर आपके लिए सफल साबित होंगी। साथ साथ तीर्थ यात्रा का भी योग जल्द से जल्द बन सकता है। जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी हैं। सिंह राशी जी हाँ दोस्तों सिंह राशी के स्वामी ग्रह सूर्य देव हैं और सूर्य देव हनुमान जी के गुरु हैं। ऐसे में हनुमान जी को यह राशी भी बहुत प्रिय है। इस राशी से बजरंग बली प्रसन रहते हैं। माना जाता है कि हनुमान जी की उपासना करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और सुख एवं सम्रिध्धी की प्राप्ती होती है। ज्योतिश मान्यताओं के अनुसार हनुमान जी की कृपा से सिंह राशी वाले जातकों से संकट दूर रहते हैं। इस राशी के लोगों का आर्थिक पक्ष भी मजबूत होता है। हनुमान जी की क्रिपा से नौकरी और व्यवसाय में तरक्की मिलती है। सिंह राशी के जातकों को हनुमान जी की विशेश क्रिपा प्राप्त करने के लिए रोजाना बजरंग बान का पाठ करना चाहिए। सभी परेशानियां दूर होंगी। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों को पदोन्नती होने के साथ साथ ट्रांसफर होने के योग बने हुए हैं। बजरंग बली की क्रिपा से आपके सभी कार्य पूरे होंगे। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है। विशब राशी विशब राशी वाले लोगों को बता दें कि भगवान बजरंग बली की अपार क्रिपा दृष्टी आप पर बनी बजरंगवली की क्रिपा से धन कमाने के मार्ग में आने वाली सभी बाधायें दूर होंगी। आप अपने कार्यक शेत्र में आगे बढ़ेंगे। आपके जीवन में चारों तरफ से अब पैसों का आगमन होगा। आए के नए स्त्रोत आपको प्राप्त होगा। नौकरी प जक्ति की आयमें वृद्धी होने के साथ साथ पदोन्नती प्राप्त होने की पूरी संभावना बनी हुई है। जिशब राशी वालों आपको आकस्मिक धन लाब होगा। ग्रस्त जीवन में सुख शान्ती बनी रहेगी। बजरंग बली की कृपा आपके उपर बन रही है जिससे आप अपने जीवन में खुशी का अनुभव करेंगे। जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है कुम्ब। राशी दोस्तों कुम्ब, राशी वालों को बता दें कि भगवान बजरंग बली आप पर महरबान होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान बजरंग बली आप पर अत्यंत प्रसन है जिसकी वजह से आपके जीवन के जो भी दुखदर्द और कश्ट हैं वे अब दूर होने वाले हैं। वही बजरंग बली की कृपा से आपके जो भी कार्य सालों साल से रुके हुए थे। अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे। अगर आपने किसी को कोई पैसा उधार दिया है, तो वह पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कर्जों से मुक्ती पाने में काम्याब रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगे। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा और बजरंग बली की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत बनी रहेगी। व्यापार में अचानक धन लाब होगा और घर परिवार में सुक शान्ती का वातावरन रहेगा जी। हाँ दोस्तों कुम्भ राशिवालों आपके ऊपर भगवान बजरंग बली की कृपा बन रही है। साथ ही साथ आप अपने उग्र सभाव पर सयम रखे। यह आपके लिए हितकारी रहेगा। साथ ही कुम्भ राशिवालों आपको बता दें कि आप जल्द से जल्द नया वाहन या फिर मकान खरीद सकते हैं। कहना गलत नहीं होगा। कुम्भ राशिवालों अब समय आपके पक्ष में हैं। कहना गलत नहीं होगा। भगवान बजरंग बली के आशीरवाद से कुम्भ राशिवालों। अब आपके जीवन में अनेक प्रकार के लाब धन लाब बडड़ी बडड़ी सफलताएं प्राप्थ होने वाली हैं और आप सफलता के जंडे गाड़ देंगे। दोस्तों अगली भाग्यशाली राशी है। मीन राशी दोस्तों आपको अब व्यापार में उपलब्धियां प्राप्थ होगी। करियर में सुधार होगा। प्रमोशन के साथ साथ पद प्रतिष्ठा मान सम्मान की प्राप्ती होगी। साथ ही धन प्राप्ती के कई बड़े अच्छे अवसर प्राप्त होगे। कोट का चहरी के मामले में विजय प्राप्त होगी। विरोधियों को पीछे कर पाएंगे। अपने महनत की और अपनी सू आज में मान सम्मान भी प्राप्त होगा। यहां पर देखा जाए तोरु के हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। बिजनेस व्यापार में भी आपको तेजी देखने को मिलेगी। बैंक बैलेंस बढ़ेगा। साथ ही प्रेम जीवन में देखने को मिलेगी और साथ ही वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। उच्छ अधिकारी आपके कार्य से काफी प्रसन्न नजर आएंगे। पूजा पाठ में इस समय मन लगेगा। धार्मिक कार्य अधिक करेंगे। धर्म कर्म के कार्य से जुड़े दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना भूले धन्यवाद।